नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। Adani Group के लिए एक बड़ी खबर आते हुए दिख रही है, लेकिन ये खबर फ्रेश नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं, एक हमारे व्यूअर हैं जिनका कमेंट आया था, उसके बाद मैंने इस, इस, इस न्यूज पे फोकस करा। मैं आपको बताना चाहता हूं ये हाईलाइट हुई है आपके लिए लास्ट 24 आवर्स में, बट एक्चुअली में ये खबर, ये मसला, ये मैटर बीते 3-4 सेशन से कंटिन्यू है, बट अभी तक इस पे बड़ा फोकस नहीं पड़ा है, बड़ी लाइमलाइट नहीं पड़ी है, इसलिए स्टॉक्स कुछ रिएक्ट भी नहीं कर रहे हैं। अब ये पूरा मामला क्या है उसको मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूं, उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, शायद ये खबर आपके माध्यम पे, आपके, आ, आप, आप तक मे भी हो सकता है ईटी मार्केट, इकोनॉमिक टाइम्स या, या आ, मिंट वगैरह के माध्यम से आप तक पहुंच रही है। अब इसमें रिपोर्ट में लिखा गया है, शायद समझना मुश्किल हो रहा है आपके लिए, तो मैं सिंपल सी लैंग्वेज में बताना चाहूँ, ये एक रिश्वतखोरी का मामला आ रहा है। अब यहां पे पूरा का पूरा मैटर क्या है उसको समझते हैं। ये मामला अमेरिका में उठा है, भारत में नहीं। और अमेरिका में क्या मामला उठा है पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। ये जो ईटी मार्केट की रिपोर्ट है उसमें क्या लिखा हुआ है फिर मतलब समझेंगे। US probing Indian billionaire Gautam Adani and his group over potential bribery. US prospect, uh, US prosecutor have widened their probe of Adani's Adani Group, or sorry, of India's Adani Group to focus on whether the company may have engaged in bribery as well as the conduct of the company's billionaire founder, according to the people with direct knowledge of the matter. Investigators are digging into whether an Adani entity or people linked to the company, including Gautam Adani, were involved in paying officials in India for favorable treatment on an energy project, said the people who asked not to be identified discussing the confidential effort. The probe, which is also looking at Indian renewable energy company Azure Power Global, इस कंपनी का भी ध्यान से नाम सुन लीजिए, Azure Power Global Limited, is being handled by the US Attorney Office for the Eastern District of New York and the Justice Department's Fraud Unit in Washington, said people familiar with the matter. अब मैं आपको समझाता हूं है क्या ये एनर्जी से रिलेटेड मैटर है, एनर्जी प्रोजेक्ट जो चल रहे हैं इस समय। और अज्यूर जो है वो और अदानी एनर्जी आपको पता ही है, ये एक बड़े लेवल पे एनर्जी के फील्ड में काम कर रहे हैं, दोनों ही बहुत बड़े प्लेयर हैं। अब यहां पे क्या हुआ है कि एनर्जी के फील्ड में काम करते समय काम से रिलेटेड क्या कुछ लोगों को रिश्वत देके काम को आगे बढ़ाने की कोशिश करी है, ऐसे आरोप लगाए गए हैं कि आपने रिश्वत देके कुछ एडिशनल जानकारी हासिल करी है, उससे अपने काम को बढ़ोतरी कराई है, या कुछ प्रोजेक्ट को पास कराने के लिए किसी को रिश्वत देके पास, ये सब इस तरीके के आरोप हैं। कुछ देखिए फैक्ट्स नहीं है अभी तक सामने नहीं है तो मैं भी नहीं बोलना, बोल पाऊंगा, बट मैंने आपको समझाने के लिए एक दो एग्जाम्पल दिए। तो ये आरोप लगे हैं Adani Group पे। केवल इतना ही नहीं, इनके चेयरमैन गौतम अदानी जी पे भी यही आरोप लगाए। ये केवल और केवल आरोप है, कुछ भी है नहीं अभी तक रियलिस्टिक, ठीक है। तो आरोप क्या है कि भैया रिश्वत देके आपने एनर्जी प्रोजेक्ट को ऊपर लेके गए हो, अपने एनर्जी कामकाज को, ये आरोप है। केवल गौतम अदानी जी या फिर Adani Energy या Adani Group तक ही नहीं, इनसे संबंधित जो लोग हैं, इनके टच में जो हैं, उन पे भी शक है। तो ये मैटर है। अब आता हूं मैं डायरेक्ट इंपैक्ट पे। तो देखिए इंपैक्ट ये बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। पहले तो Adani Group के इतने बड़े समूह में एक पार्ट पे है प्रॉब्लम, उसके बाद एक पार्ट में भी छोटी सी रिश्वत का मामला है। अब ये रिश्वत का मामला अगर होता भी है तो कोई एक्शन अगर होगा भी तो एक एक्शन होगा जिसमें या तो फाइन जाएगा या कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी, बट ऐसा नहीं है कि बहुत बड़े लेवल पे दिक्कत आ जाए। कितने हमने फाइन, फाइन वाइन के केसेस देखे हैं, ब्राइबरी के केसेस देखे हैं, कुछ नहीं होता, ठीक है जी। एक आध दो परसेंट का ज्यादा से ज्यादा बड़ा इंपैक्ट आ जाए तो आ जाए, बट ये डेफिनेटली है कि छवि खराब होगी, बट होगी तो तब ना जब ये असलियत होगी। तो इस पे कुछ भी नहीं आने वाला है। ये ब्लूमबर्ग के हवाले से खबर आई है। अब यहाँ पे एक आध शॉर्ट टर्म में इंपैक्ट आ जाए तो आ जाए, बट मेरे को नहीं लगता पोजिशनल, फाइनेंशियल या फिर लॉन्ग टर्म पर्पज से तो कुछ भी इंपैक्ट होगा। तो पहले तो शेयर धारकों को डरना नहीं है। दूसरी बात, अगर कोई बड़ा कट आ जाए इसके चलते किसी भी स्टॉक में तो वो बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। तीसरी बात, यार रिश्वत जैसे मतलब प्रोजेक्ट वैसे ही आपको पता ही है गवर्नमेंट और अदानी का क्या संबंध है, सबको दुनिया को दिख रहा है, तो फिर उन्हें रिश्वत की मुझे नहीं लगता जरूरत पड़ेगी, वो डायरेक्ट ही मिल जाएगा उन्हें प्रोजेक्ट। तो ये सारी चीज़ें हैं, मेरे को नहीं लगता कुछ इसमें मैटर आएगा। तो जो डिटेल्स थी वो मैंने डिस्कस करी हैं जितनी दिख रही हैं, और जो मेरा दिमाग कह रहा है वो भी मैंने आप सभी के साथ डिस्कस करा। होप आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। Thank You So Much For Watching This Video. Have a great day guys.